हेलो बच्चों, लेट्स रीड द क्वेश्चन। बच्चों दो स्टेटमेंट हमें दे रखी हैं, पहली और दूसरी। हम पहले चेक करेंगे क्या दोनों स्टेटमेंट हमारी ट्रू है। अगर दोनों ट्रू हैं तो क्या दूसरी वाली करेक्ट एक्सप्लेनेशन है पहली के लिए। तो पहली में अगर बात करें तो ये कह रहा है कि addition of ethylene glycol, ethylene glycol क्या होता है? ये होता है आपका C H two O H, C H two O H, this is ethylene glycol, एक नॉन वोलेटाइल कंपाउंड है, मतलब गिवन कंडीशंस में इसका खुद का कोई वेपर प्रेशर नहीं होगा। To water lowers the freezing point of water, hence used as antifreeze. Okay बच्चों, तो जब हम इसको ethylene glycol को पानी में डालते हैं तो ये फ्रीजिंग पॉइंट कम कर देता है पानी का, तो हम इसको as an antifreeze use कर सकते हैं। ओके बच्चों, जो एंटी फ्रीज वो सब्सटेंस होते हैं जो मतलब फ्रीज नहीं होने दें किसी को। ओके, फ्रीज से एंटी फ्रीज। ओके बच्चों, तो देखो अगर हम बात करें फ्रीजिंग पॉइंट की, तो फ्रीजिंग पॉइंट ना वो टेम्परेचर होता है बच्चों जिस टेम्परेचर पे आपका लिक्विड जो है वो सॉलिड में कन्वर्ट होना स्टार्ट होता है, या कहो ये वो टेम्परेचर होता है जिसमें जो सॉलिड फेज का वेपर प्रेशर है वो इक्वल हो जाता है किसके बच्चों, लिक्विड फेज के वेपर प्रेशर के। बात करें अगर सॉलिड फेज के वेपर प्रेशर की, तो सॉलिड फेज का वेपर प्रेशर क्या होता है? जैसे सॉलिड है बच्चों, ओके, तो सॉलिड के पार्टिकल्स को क्या होंगे बच्चों, डायरेक्टली वेपर फेज में जाएँगे, इस प्रोसेस को बोलते हैं सब्लिमेशन। क्या बोलते हैं बच्चों? इस प्रोसेस को बोलते हैं सब्लिमेशन। अब वेपर वाले जो पार्टिकल्स हैं वो वापस डिपॉजिट होंगे बच्चों किसमें, सॉलिड फेज में, और इस प्रोसेस को बोलते हैं डिपोजिशन। तो जब रेट ऑफ सब्लिमेशन इक्वल हो जाएगा ना बच्चों रेट ऑफ डिपोजिशन के, तो हम कहेंगे सॉलिड और वेपर इक्विलिब्रियम में आ गए। और जब सॉलिड और वेपर इक्विलिब्रियम में आ जाएँगे तो वेपर सॉलिड के सरफेस पे जो वेपर, जो वेपर सॉलिड के सरफेस पे जो प्रेशर लगाएँगे ना, उसको हम बोलेंगे सॉलिड फेज का वेपर प्रेशर। वहीं अगर लिक्विड फेज वाले की बात करें तो जैसे लिक्विड है बच्चों, ओके, इसके भी पार्टिकल्स क्या होंगे बच्चों, वेपर फेज में जाएँगे बच्चों, इवेपोरेशन हो रही है, फिर वेपर फेज वाले वापस आएँगे बच्चों लिक्विड फेज में, इस प्रोसेस को बोलते हैं कंडेंसेशन। तो जब रेट ऑफ इवेपोरेशन इक्वल हो जाएगा ना बच्चों रेट ऑफ कंडेंसेशन के, ओके बच्चों, तो ऐसे में लिक्विड और वेपर इक्विलिब्रियम में आ जाएँगे। और जब लिक्विड और वेपर इक्विलिब्रियम में आए तो जो वेपर्स, वेपर, जो वेपर्स सॉलिड इसके लिक्विड के सरफेस पे प्रेशर लगाएँगे वो हो जाएगा vapour pressure in liquid phase. Okay बच्चों, ये हो जाएगा। तो ethylene glycol को जब हम पानी में ऐड करेंगे ना बच्चों, तो वो क्या करता है बच्चों, वो वेपर फेज लिक्विड, लिक्विड वाला, ओके बच्चों, लिक्विड फेज का वेपर प्रेशर को क्या कर देगा बच्चों, डिक्रीज कर देगा, जिसके कारण क्या होता है बच्चों, आपका जो ये होता है बच्चों वाटर है ये और भी लोअर टेम्परेचर पे क्या होगा बच्चों, फ्रीज होगा, मतलब इसके फ्रीजिंग पॉइंट को वो डिक्रीज कर देगा। सपोज करो प्योर वाटर का जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो टी नोट एफ है, और जब आप आपने ये नॉन वोलेटाइल डाल के नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल के सॉल्यूशन बनाया है, इसका है टी एफ। ओके बच्चों, तो जो टी एफ है ना इसकी वैल्यू टी नोट एफ से कम होगी, क्योंकि इसने फ्रीजिंग पॉइंट को कम कर दिया है बच्चों, तो ये किसका काम कर सकता है, एंटी फ्रीज का काम कर सकता है। ओके बच्चों, किसका, एंटी फ्रीज का काम करेगा बच्चों। ओके, तो ये बात तो बिल्कुल सही है। ओके बच्चों, क्या है बच्चों, ये बात बिल्कुल सही है। ओके, फिर कह रहा है कि एडिशन ऑफ एनी सब्सटेंस, यहाँ पर तो कह रहा है कि नॉन वोलेटाइल है भाई, उसका खुद का कोई वेपर प्रेशर नहीं था, नॉन वोलेटाइल है बच्चों। देखो क्या होता है कि अब ये यहाँ पर कह रहा है कि addition of any substance to water lowers the freezing point, ये बात गलत है, ऐसा नहीं कि कुछ भी डाल दोगे तो वो लोअर ही हो जाएगा बच्चों। मेजोरिटी ऑफ सब्सटेंस ऐसे होंगे जो आपके ये freezing point को कम ही करेंगे वाटर के, लेकिन कुछ सब्सटेंस क्या कर सकते हैं बच्चों, इंक्रीज भी कर सकते हैं। यहाँ पर देखो बात जो हो रही है ना बच्चों, जैसे प्रेशर ऑफ सोल्यूशन जो है ना बच्चों, क्या है बच्चों, pressure of solution, vapour pressure of solution, okay बच्चों, ये किसके इक्वल होगा बच्चों, ये होगा आपका ये जो वाटर है उसका वेपर प्रेशर प्लस ये पार्शियल वेपर प्रेशर प्लस जो आपका सोल्यूट है, क्या है बच्चों, सोल्यूट है। तो ऐसे में क्या हो गया बच्चों कि आपका जो ये था सोल्यूट तो नॉन वोलेटाइल था, कैसा था बच्चों, सोल्यूट नॉन वोलेटाइल था। तो ऐसे में जो सॉल्यूशन जो बना बच्चों, इसका जो वेपर प्रेशर आया, ओके बच्चों, वो क्या था बच्चों, वो कम था ना बच्चों प्योर वाटर के वेपर प्रेशर से। लेकिन अगर सोल्यूट ऐसा हुआ जिसका खुद का भी वेपर प्रेशर हुआ, ओके बच्चों, और वो इसमें पार्शियल वेपर प्रेशर वाटर में ऐड होगा, तो ऐसे में जो सॉल्यूशन बनेगा उसका जो वेपर प्रेशर होगा प्योर वाटर के वेपर प्रेशर से ज्यादा आ जाएगा बच्चों। क्या आ जाएगा बच्चों, ज्यादा आ जाएगा। तो ऐसे में तो freezing point क्या हो जाएगा बच्चों, इंक्रीज कर जाएगा बच्चों। और ये जो वेपर प्रेशर की बात करिए लिक्विड फेज में बात कर रहे थे हम, ठीक है बच्चों, तो वो तो वैसे में तो बढ़ जाएगा ना बच्चों। सो आपकी दूसरी स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। तो statement one is true, statement two is false, correct answer option C. I hope आपको एकदम क्लियर हो गया होगा। Thank you बच्चों।